गर्वदाराना तथा प्रेगिननसी कब हो सकती है इसके बारे में आज आपसे मैं बात्चीत करने वाला हूँ मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़ेकर में मनोविकार सेक्स्रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्तित अग्यों महाराष्ट में अकॉला में रेट्टिस करता हूँ कभी सारे लोग आते हैं कि जिनको बच्चा चाहिए और बच्चा हो नहीं रहे हैं प्राब्लम तो ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता हैं इन्विस्टिकेशन सब जाच परताल करने के बाद में कुछ मालूप नहीं पड़ता हैं और तबी भी बच्चा होनी रहे हैं प्रेग्नसी नहीं रह रहे हैं इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं एक कॉमन कारण जो मैं लोगों बताता हूं उसके लिए मतलब इलाज के और अभी आपको देने वाला हूं तो प्रेग्नसी कभर है सकती है यह सवाल है तो इस मेंस्टूएशन मतलब मासीक धर्म महिला का यह पराबबर 28 दिन में आ रहा है हर 28 दिन में मासीक धर्म आ रहा है और समझ के चलो कि साइकल जो है श्टूएल साइकल वह रेगिलर है तो स कैलकुलेशन पिर ऐसा होता है कि एम सी जब चालू होती है उस दिन का दिन पकड़ना पहला नमबर वन और वो दिन में आप 14 दिन मिलाओ मतलब एक तारीक को कि एम सी चालू हो गई उसमें 14 दिन मिलाने का हैं मतलब तारीक आगी 14 कि उसको मार्क कर लेना उसके चार दिन पहले मतलब 11 12 13 और 14 और चार दिन बाद में पंदरा सोला सतरा अठरा तो जो कि यारा से अठरा जो दिन है यह दिन में यदि संभूग होता है तो उस समय प्रिग्नसी रह सकती है फिर से दो रहाता हूं कि मासिक धर्म जब चालू होने का दिन जो है पहला दिन हम पहला पकड़ते हैं कि वह से यह काउंट करने के समय पहला जिन है समझो एक तारीख है वह उप एक तारीख को चालो हो गया तो वह से 11 दिन से 8 दिन तक यह जो दिन है आठ दिन उसमें maximum chances होते हैं pregnancy रहने के या बच्चा रहने के घर्वाराण होने के दूसरा example एक समझो मासिक धर्म जो है menstrual cycle जो है वह बारवे तरी मतलब महने के बारवी दिन चालो हो गई तो बारवी दिन चालो हो गई तो ट्वेल्थ दे में आप 11 मिलाएंगे मतलब तेज तारीक और तेज तारीक से तीस तारीक तक जो आठ दिन है यह आठ दिन में maximum chances से गर्वदारा होने के या pregnancy रहने के अब यह बात में कर रहा हूं कि जिनकी menstrual cycle जो लीडी की जो महिला के menstrual cycle रहे हैं मगर इनकी रेगुलर नहीं है वहां गया तो वहां एक मोड़ा ऐसा हिसाब है क्या होता है कभी-कभी कोई महला में menstrual cycle जो कभी एक मेने की देड़ मेने की होती फिर उसमें कैसा करना तो उसमें calculation करने का तरीका यह है कि mc चालू होने के साथ दिन पहले और mc चालू होने के साथ दिन बात और mc चालू होने के साथ दिन पहले मतलब 14 दिन calculate आप करते तो उसमें गर्बदाना होने के chances बिल्कुल नहीं रहते हैं पर बाकी दिन संभोग करते हैं तो बाकी दिन गर्बदाना हो सकती है अभी मेरे पास में कुप अभी एक वेक्ति मेरे पास में आया वोतारा कि एक साल हो गया शादी को और प्रेगनसी नहीं रह रही पर जब एंक्वाइरी किया तो मालूम पड़ा कि वो काफी घुम फिरने वाला आदमी है काफी टूरिंग करना पड़ता है तो calculation में जो मैं बोल रहा हूं उसी समय जब उसने घर में रहना चाहिए और उनका इंट्रकॉर्स ह होना चाहिए उससमयं का समभूग ने होरा बाकी दिन हो रहा है और जब बाकी दिन हो रहा तो गर्वना कैसी हो जाएंगी उए नहीं सकती तो इसलिए जिनको मतलब प्रेगनसी अ को रखने का है उनने यह देखना है कि घर मताराना होने के चांसे जो है वह मांसिक धर में च इन चांज़े से की घर्वद आणा हो जाएगी जो कश का अन निकलता है एग निकलता है तो बराबर है की नहीं और मतलब वो जाच करना सब जरूए और सब नॉर्मल है तो फिर 11 दिन से लेकर आठ्रा दिन तक चांसे जाना है चांसे कब नहीं है पहले साथ दिन एमसी चालो ने के पहले साथ दिन एमसी चालो कि वहां से साथ दिन चांसे बिलकुल नहीं है तो यह देखते हैं यहां से तो आपको मालूम पढ़ेगा कि प्रेग्नसी होती क्यों है या होती क्यों है दोनों मालूम पढ़ेगा और वहां से हम कैलिकुलेड करते तो प्रेग्न बीजिए बीजिए दिया जाओ है टो रटे बीजिए नविए